साथियों, पार्टी के 40 वे स्थापना दिवस पर, मैं आज आपको कुछ सुझावों पर कार करने का आगर करना चाहता हूं। वैसे भारतिय जनता पार्टी ने, हमारी राष्टिय अद्धिक जी नद्दा जी ने, हमारी राष्टिय टीम ने जो एक खाका त्यार किया है। मैं उसी को सिफसे दोहरा रहा हूं। लेकिन मैं अपने तरीके से अपने शब्दों में दोहरा रहा हूं। कि हम सब पार्यकर्ता के नाते मेरे लिए भी बंधन करता है और हम सब पार्यकर्ताओं ने पार्टी के इस आग्रह को जरूर पालन करना है इन सुझावों में अंत्योदय की भावना भी है और सेवा का अटल संकल्प भी है मैं आज इस विशेश परिस्तिती में इन में से कुछ कार्यों पर थोड़ा अधीक बल लेने के लिए आपसे आग्रह करूंगा साथियों में आपसे प्रार्थ्रा करूंगा इसे एक तरह से आप मेरे पाँच आग्रह मान सकते हैं पंच आग्रह इसमें पहला आग्रह है गरीबों को राशन के लिए अवीरत सेवा अभियान ऐसाने कुछ दिन करेंगे अभिरत सेवा अभियान जब से ये संकट सुरू वा है तब से भाजपा के लाखों कायर करता है दिन राद गरीबों की मदद करने उन्हें राशन पहुंचाने के कारे में चूटे हैं आने वाले दिनों में आप सभी को इसे एक बड़े अभियान में बदलना है अपने खेत्रे में और भी जो छोटे मोटे सामाजिक संगटन काम करते हैं उनको भी एक धागे में पिरो करके सबको जरूरत मन को पहुंचे जरूरत मन को रहना जाए यह हमें सुनिश्चित करना है एक एक भाजब कारकरता यह पक्का कर लें कि हमारे आसपास एक भी गरीब भूका न रहे उसके पांस परियाप्त भोजन हो साथियों आपको एक और बात ध्यान रखनी है कि किसी की मदद के लिए जाते समय फेश कवर जरूर पहने और मैं यह भी बताता हूं कि यह कोई जरूरी नहीं है कि जो डॉक्टरनों के लिए निर्धारित हैं जो नर्सिस के लिए हास्ता और निर्धारित हैं जो परामेलिकर स्टाप के लिए आवशक हैं वैसे मार्क्स पहनना ही जरूरी है ऐसा नहीं है हर घर में किसी भी साधरन कपड़े से हम तयार करें और फेश कवर रख सकते हैं और मैं तो मानता हूं यह लगबग हमें आदत बनाने ही पड़ेगी इससे बचने के लिए हमारा फेश कवर हो तौलिया हो कुछ भी हो लेकिन लगातार हो मेरा दूसरा आग्र है कि अपने साथ ही आप पांच सान अन्य लोकों के लिए अपने घर में फेश कवर बना करके उ उनका वित्रण कर सकते हैं साथ्यों इस मुश्किल समय में समाज को सेवाएं दे रहें सभी लोगों का आभार करना उनके प्रती धन्यवाद व्यक्त करना उनको मनोबल बढ़ाना यह सिर्फ हमारा हिदाई तो हैसा नहीं है समाज को भी इस काम के लिए मोबिलाइज करना शाहिए मेरा तीसरा आग्रह है उसी संदर में के धन्यवाद अभ्यान चलाने के लिए पार्टी की तरप से हमें एक मोटा मोटा खाका दिया गया है कि पांच अलग अलग वर्ग है और हर घर से इन पांचों लोगों के लिए अलग अलग धन्यवाद पत्रा लेना चाहिए और ये धन्यवाद पत्र ले करके हमें साहमुई ग्रूप से उनके सामने देना चाहिए और वो भी पोलिंग बुथ में करना चाहिए पहला वर्ग है आपके इलाके में जो भी नर्सस और डॉक्टर हो दूसरा सफाई कर्मचारी तीसरा पुलिस कर्मी चोथा बैंक और पोस्ट अफिस में काम कर रहे लोग पांचवा आवशक का सेवाओं में जुटे हुए सभी सरकारी मुलाजीम हमें इन सभी का आभार व्यक्त करना है इसके लिए आप अपने अपने बूथ में और जब पार्टी के चालीसवा स्थापना दिन है तो इसको याद रखते हुए हर बुथ में चालीस गर इन पांच अलग-अलग प्रस्तावों पर सिगनेचर करें पांच अलग-अलग सेट में धन्यवाद पत्र तयार हो और वो सारे धन्यवाद पत्र उसी पुलिंग उसमें जो जो सम्मधित हो उन तक रूपरू जाकर के दिया जाए साथियों कोरोना के खिलाब लड़ाई में मदद करने के लिए एक और काम में आपसे आगरे पुर्वक करना चाहूँगा यह लंबी लड़ाई के लिए बहुत अनिवार है हम जितना सफलता पुर्वक इस काम को करेंगे हम आने वाले दिनों में संक्रमन की स्थिती में काबू पाप आएंगे और वो है भारत सरकार ने एक आरोग्य सेतु एप विक्सित किया गया है हमने इस आरोग्य सेतु एप को डाउनलोड करने के लिए मेरा चौता आगरह है कि जादा से जादा लोगों को जानकारी दें और कम से कम 40 लोगों के मुबाइल में ये एप आप इंस्टॉल करवाए ही और उसके अंदर उनकी जो जानकारी है वो डाल दी जाए तो अटोमेटिकली वैब से उनको बताये जाएगा कि अब आपको किस बीमारी की क्या स्थिती है आपको आगे की क्या सेवाओं की जरूत है आपको किसकी मदर लेनी चाहिए आपको किन किन लोगों से बचके रहना चाहिए उनको पता चलेगा कि आपके पास ये सहजन कल आके गए थे वो संकट वाले हैं अगर उसके पास ये एप होगा तो उसको ये पता चलेगा और इसलिए संकट के स्थिती में हमें ये आरोग्य सेतु एप हरेक यहां इंस्टॉल भी करवाना है और उनसे भरवाना भी है एक और काम है इतनी बड़ी लड़ाई है आर्थी के सेवा बहुत महत्वपुन होती है हमने देखा है कि जब देश युद्ध के मोर्चे पर होता है तो हमारी मांता है बैने गहने देते ते सोना दे देती हैं गरिब भी गरिब अपना पांच पैसा दस पैसा बचाया हो तो देने के लिए भार आ जाता है यह हमने हर युद्ध के समय देखा है यह युद्ध मानवता के खिलाब है यह युद्ध से जरा भी कम नहीं है युद्ध के समय देश के लिए देश के नागरीकों के लिए जिस प्रकार से हम दान की एक बहुत बड़ी परंपरा खड़ी कर देते हैं इस समय भी लाखों लोग पी-म कैर्स फंड में दान कर रहे हैं लेकिन वो और बढ़ना चाहिए और इसलिए मेरा पांचवा आग्र है कि प्रतेग भाजबा कायर करता को खुद भी खुद भी सहयो करना है और बीजेपी के 40 सान निमित और 40 लोगों से भी पी-म कैर में फंड सहयो करने के प्रेरित करना है